नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Karan solution 2.8 में आपका स्वागत है। आज हम आपको पढ़ाएंगे प्रतिशत। ऐसे प्रश्न पढ़ाएंगे प्रतिशत नवोदय क्या किसी भी परीक्षा में आप अगर ये बना लेते हैं तो आपसे परसेंटेज नहीं फंसेगा। देखिए पहला प्रश्न आ रहा है आपकी स्क्रीन पर। देखिए, किसी कारखाने में श्रमिकों की कमी की वजह से उत्पादन में 25 प्रतिशत की कमी आती है। यह कार्य अवधि को कितना प्रतिशत बढ़ाया जाए कि उत्पादन में पूर्वता बना रहे। प्रश्न ये कहता है कि जो वर्कर थे, जो मजदूर थे, उसमें 25 परसेंट की कमी हो गई, तो बाकी जो 75 प्रतिशत मजदूर हैं उनको कितना समय और दे दिया जाए कि कार्य पूरा हो जाए। देखते हैं। देखिए, अगर कमी कहता है तो 100 में जितना कमी कहे उतना आप ऊपर लिख दीजिए और बटे में 100 से माइनस कर दीजिए जो आपने ऊपर लिखा है। तो यहाँ पर कितना लिखेंगे, 75। प्रतिशत के लिए क्या करेंगे, 100 से गुणा कर देंगे। 100 से आप गुणा कर दीजिए तो 25 तिया पचहत्तर, सौ बटे तीन, यानी तीन तिया नौ, तीन तिया नौ और एक बचा तैंतीस सही एक बटा तीन प्रतिशत की अगर अवधि बढ़ा दी जाती है तो कार्य आपका पूर्ण रूप से हो जाएगा। यही आपका आंसर है। देखिए इसी प्रश्न में आप देखिए, अगर आपसे कह दे कि 25 प्रतिशत श्रमिकों की संख्या बढ़ा दी जाए, कितना श्रमिकों की संख्या 25 प्रतिशत अगर बढ़ा दी जाए तो कितनी समय में कमी हो जाएगी। देखिए क्या करते हैं, 25 ऊपर, अब की बार वृद्धि हुई है तो 25 में जोड़ दीजिए, तो 25 में आप सॉरी 100 में आप 25 जोड़ दीजिए। प्रतिशत के लिए क्या करेंगे, 100 से गुणा कर देंगे, 25 पंचे 125, पाँच दूनी दस, तो जो समय में कमी कर देंगे वो 20 प्रतिशत की कमी कर दे, समय से पहले जो है 20 परसेंट समय के पहले आपका कार्य हो जाएगा। कब? जब आप 25 प्रतिशत मजदूरों की वृद्धि कर देंगे। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर दो देखिए, किसी परीक्षा में 40 प्रतिशत छात्र गणित में असफल हो जाते हैं, 30 प्रतिशत छात्र अंग्रेजी में असफल हो जाते हैं, 10 प्रतिशत दोनों विषय में असफल हो जाते हैं, तो दोनों विषयों में उत्तीर्ण होने वाले छात्रों का प्रतिशत बताइए। देखिए सौ प्रतिशत छात्र होते हैं, जो छात्र पास होते हैं, असफल हो जाते हैं, उनको क्या करते हैं, इसमें जोड़ देते हैं चालीस प्रतिशत और तीस प्रतिशत माइनस दस। अब क्या करेंगे, सौ माइनस चालीस और तीस कितने होते हैं, सत्तर। ये काहे के हैं, प्लस के हैं। चालीस तीस काहे के हैं, प्लस के हैं, सत्तर माइनस दस। अब सौ से जो है आपको यहाँ पर कितना बचा, साठ। साठ माइनस कर दीजिए, चालीस प्रतिशत जो छात्र हैं वो दोनों विषयों में जो हैं आपके दोनों विषयों में जो है उत्तीर्ण हो जाते हैं। प्रश्न नंबर तीन देखिए, नौ लीटर की पचास प्रतिशत अम्लीय द्रव को तीस प्रतिशत अम्लीय द्रव बनाने हेतु पानी की कितनी मात्रा मिलानी चाहिए। बहुत सिंपल है, कितना है, नौ लीटर है, पचास प्रतिशत है माइनस तीस प्रतिशत, माइनस तीस प्रतिशत बटे बटे जो प्रतिशत आप घटाते हैं वही बटे में लाते हैं, माइनस बटे तीस, नौ गुणे पचास से तीस जाएगा कितना बचेगा, बीस बटे तीस, जीरो से जीरो कैंसिल, तीन तिया नौ, तीन दूनी छः लीटर जो है आपको पानी उसमें मिलाना होगा, जो आपका आंसर यही होगा। प्रश्न नंबर चार देखिए, प्रश्न कहता है जब मोहन की आय सोहन की आय से बीस प्रतिशत अधिक हो तो सोहन की आय बताएं। देखिए बीस प्रतिशत अधिक है तो भैया बीस प्रतिशत तो क्या करेंगे, बीस ऊपर, ठीक है, सौ में बीस जोड़ दीजिए, सौ में आप बीस जोड़ दिए कितना होगा, एक सौ बीस गुणे में सौ, बीस छक्का जीरो से जीरो कैंसिल, दो छक्का बारह या बीस छक्का एक सौ बीस, फिर दो तिया छः, दो पंचे दस, पचास बटा तीन, तीन इकन्ना तीन, तीन छाक अठारह, यानी सोलह सही दो बटा तीन प्रतिशत जो है सोहन की आय अधिक होगी। अगला देखिए प्रश्न नंबर पाँच देखिए, जब मोहन की आय सोहन की आय से बीस प्रतिशत कम हो तो सोहन की आय बताइए। अब की बार क्या है, बीस प्रतिशत की कमी है तो सौ में क्या करेंगे, बीस कम कर दीजिए, तो बटे अस्सी प्रतिशत के लिए गुणे सौ, बीस चक्कू अस्सी, पच्चीस चक्कू सौ, यानी पच्चीस प्रतिशत जो है उसकी आय अधिक है। प्रश्न नंबर छः देखिए, किसी शहर की जनसंख्या 800 है तथा इसमें पाँच प्रतिशत की वृद्धि हो रही है, तो दो वर्ष बाद जनसंख्या क्या होगी? दो वर्ष बाद जनसंख्या पूछ रहा है। देखिए 800 दिया है, अब इसमें निकालना है दो वर्ष का, तो भैया वृद्धि हो रही तो वन प्लस पाँच बटे सौ रेस्ट पावर दो, पाँच दूनी दस, इक्कीस बटे दो की रेस्ट पावर दो, आठ सौ, आठ सौ गुणे इक्कीस गुणे इक्कीस बटे बीस गुणे बीस, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, दो दूनी चार दूनी आठ, इक्कीस इक्कीस की गुणा होती है चार सौ इकतालीस गुणे दो, दो एक कम दो, दो चक्कू आठ और दो चक्कू आठ। दो वर्ष बाद जो जनसंख्या है वो आठ सौ बयासी हो जाएगी। यही आपका आंसर है। कहे प्रश्न नंबर सात देखिए, किसी चुनाव में मात्र दो उम्मीदवार थे। जो चुनाव था उसमें दो उम्मीदवार थे, जिसमें जीतने वाले उम्मीदवार चौवन प्रतिशत मत प्राप्त करके 640 मतों से चुनाव जीत गया। चुनाव में कुल कितने मत पड़े? देखिए मत सौ प्रतिशत थे, कितने थे? सौ प्रतिशत। इसमें वह जो है चौवन प्रतिशत मत पाता है, तो छियालीस प्रतिशत जो मत बचे। अब छियालीस प्रतिशत मत बचे, लेकिन वो पाता कितना है? चौवन प्रतिशत। तो इसमें से छियालीस प्रतिशत आप घटा दीजिए, आठ प्रतिशत मत बचे। ये अब समझाते हैं आपको। देखिए सौ प्रतिशत मत थे तो इसमें वो चौवन प्रतिशत तो मत पाता ही है, तो छियालीस बचे। अब छियालीस से वो जीता है तो चौवन से आप छियालीस हटा दीजिए, कितना बचा? आठ प्रतिशत। तो आठ प्रतिशत भैया छः सौ चार, आठ प्रतिशत की जो वैल्यू है वो छः सौ चालीस की है। कितनी है? छः सौ चालीस की है। तो सौ प्रतिशत की कितनी वैल्यू रही होगी? छः सौ चालीस गुणे सौ बटे आठ, आठ अठाई चौंसठ, यानी जो मत रहे होंगे वो आठ हज़ार मत रहे होंगे। कुल जो वोट होगी वो आठ हज़ार रही होगी। यही प्रश्न नंबर आठ देखिए, मोहन अपनी आय का बीस प्रतिशत भोजन पर, तीस प्रतिशत वस्त्र पर तथा पंद्रह प्रतिशत शिक्षा पर खर्च करके सात सौ रुपये बचा लेता है। उसकी मासिक आय कितनी थी? उसकी मासिक आय कितनी थी? देखिए बीस प्रतिशत तो वो क्या करता है भोजन पर, तीस प्रतिशत जो है किस पे खर्च करता है? वस्त्र पर। पंद्रह प्रतिशत क्या करता है? शिक्षा पर। अब इनका योग कर लेते हैं तो तीन दो पाँच एक छः, पैंसठ प्रतिशत वो बंदा अपनी आय का खर्च कर देता है। किसी की भी आय कितनी होती है? सौ प्रतिशत की होती है, तो इसमें से सौ घटाएंगे कितना बचेगा? पैंतीस प्रतिशत। एक बार कहता है कि पैंतीस प्रतिशत, एक बार कहता है कि सात सौ रुपये, तो सौ प्रतिशत इसकी वैल्यू क्या होगी? सात सौ गुणे सौ बटे पैंतीस, पैंतीस दूना सत्तर, यानी वह दो हज़ार रुपये कमाता है। उसकी जो आय है वो दो हज़ार रुपये है। यही आपका आंसर है। प्रश्न नंबर नौ देखिए, श्याम अपनी आय का बीस प्रतिशत भोजन पर, शेष का पच्चीस प्रतिशत वस्त्र पर, शेष का दस प्रतिशत शिक्षा पर खर्च करने के बाद भी पाँच हज़ार चार सौ रुपये बचा लेता है। उसकी मासिक आय क्या है? देखिए सबसे पहले इसका लगाने का ट्रिक, यहाँ पर बीस प्रतिशत करता है तो बटे में सौ, फिर गुणे, फिर कितना खर्च करता है? पच्चीस प्रतिशत, पच्चीस बटे सौ, फिर गुणे दस प्रतिशत बटे सौ। पहले ये प्रक्रिया अपनाते हैं, काट देते हैं बीस से कम बीस और बीस पंचे सौ, पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस चक्कू सौ, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल। अब इनको देखिए पाँच ऊपर लिखते हैं, ठीक है, पाँच ऊपर, पाँच से एक घटाइए कितना बचा? चार, गुणे चार ऊपर लिखते हैं, चार से एक घटाइए कितना बचा? तीन, गुणे दस ऊपर, दस से एक घटाइए कितना बचा? नौ, और गुणे में कितना बच-, शेष बचता था उसके पास? पाँच हज़ार चार सौ रुपये, पाँच हज़ार चार सौ रुपये, नौ छाक चौवन, नौ छाक चौवन, तीन चक्कू बारह पंचे साठ, बारह पंचे साठ, पाँच चक्कू बीस गुणे दस गुणे पचास, दो पंचे दस, एक दो और तीन जीरो। जो उसकी आय थी वो दस हज़ार रुपये की रही होगी, उसकी आय दस हज़ार रुपये की रही होगी। प्रश्न नंबर दस देखिए, एक परीक्षा में एक हज़ार लड़के आठ सौ लड़कियां शामिल होती हैं। यदि साठ प्रतिशत लड़के तथा पचास प्रतिशत लड़कियां उत्तीर्ण होती हैं। चलो प्रश्न नंबर दस देखिए, एक परीक्षा में एक हज़ार लड़के और आठ सौ लड़कियां शामिल होती हैं। यदि साठ प्रतिशत लड़के तथा पचास प्रतिशत लड़कियां उत्तीर्ण होती हैं तो अनुत्तीर्ण या असफल छात्रों का प्रतिशत बताइए। तो छात्रों का प्रतिशत बताना है। देखिए एक हज़ार लड़के हैं, कितने लड़के हैं? तो भैया साठ प्रतिशत तो पास हो गए, लेकिन बचे कितने? चालीस प्रतिशत, यानी चार सौ बच्चे जो हैं वो इसमें लड़के फेल हो जाते हैं। लड़कियां कितनी हैं?
आठ सौ। तो आठ सौ का निकालना आपको है पचास प्रतिशत, तो आठ सौ का पचास प्रतिशत कितना होता है? चार सौ। ये चार सौ इसमें भी बच्चे फेल हो गए। अब पूछता है प्रतिशत, तो भैया कुल बच्चे कितने थे? कुल बच्चे तो जो बच्चे थे वो एक हज़ार लड़के थे, आठ सौ लड़कियां थी, तो कुल बच्चे जो हुए अठारह सौ। पास कितने हुए? आठ सौ, चार सौ लड़कियां और चार सौ लड़के, तो बटे अठारह सौ गुणे प्रतिशत के लिए सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल। अब देखिए दो चक्कू आठ, दो नाम अठारह, चार सौ बटे नौ, चार सौ बटे नौ, नौ चौक छत्तीस, नौ चौक छत्तीस, फिर नौ चौक छत्तीस, कितना बचा? चार बटे नौ, यानी चौवालीस प्रतिशत, चौवालीस सही चार बटा नौ प्रतिशत जो है वो बच्चे फेल हो जाते हैं। यही आपका आंसर है। एक विद्यालय से दो साल क्रमशः सौ तथा पचहत्तर छात्र एक परीक्षा में शामिल होते हैं। इनमें से क्रमशः पचहत्तर प्रतिशत तथा साठ प्रतिशत छात्र सफल होते हैं, तो असफल की औसत दर क्या है? तो असफल की औसत दर क्या है? देखिए जो पहले वर्ष छात्र थे वो सौ छात्र हुए, फिर क्या हुआ पचहत्तर प्रतिशत शामिल हुए, तो पचहत्तर बटे सौ यानी सौ से सौ कैंसिल, पचहत्तर बच्चे। फिर देखिए दूसरे वर्ष, दूसरे वर्ष क्या होता है, दूसरे वर्ष जो बच्चे होते हैं वो पचहत्तर बच्चे, तो पचहत्तर में साठ, तो पचहत्तर गुणे साठ बटे सौ, जीरो से जीरो कैंसिल, जीरो से जीरो कैंसिल, पाँच दूनी दस, पाँच एक कम पाँच पचम पच्चीस, दो तिया छः, पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह तिया पैंतालीस। अब पैंतालीस बच्चे कुल सफल छात्र, तो कुल जो सफल छात्र हैं वो भैया कितने हुए? पैंतालीस ये और पचहत्तर ये, इनका योग करते हैं तो पाँच पाँच दस का जीरो, सात चार ग्यारह, एक बारह, यानी एक सौ बीस छात्र जो हैं वो सफल होते हैं। कितने में? एक सौ पचहत्तर। तो एक सौ बीस बटे एक सौ पचहत्तर गुणे सौ, पच्चीस चक्कू सौ, पच्चीस सत्ती एक सौ पचहत्तर, बारह चौक अड़तालीस और ये जीरो बटे सात, सात छंग बयालीस, सात सत्ती उनचास, तो छः से काटेंगे, सात छंग बयालीस, कितना बचा यहाँ पर? छः, साठ हुए, ठीक है, साठ हुए, तो सात अठे छप्पन, सात अठे छप्पन, कितना बचा यहाँ पर?
छप्पन, चार बचा। तो यहाँ पर सड़सठ सही चार बटा सात जो प्रतिशत हैं वो सफल छात्र होते हैं। प्रश्न नंबर बारह देखिए, एक कर्मचारी का भत्ता उसके मूल वेतन का एक सौ पैंसठ प्रतिशत है। यदि उसे कुल वेतन ग्यारह हज़ार नौ सौ पच्चीस मिलता है तो उसका मूल वेतन क्या था? बहुत सिंपल प्रश्न है। देखिए, जो ग्यारह हज़ार नौ सौ पच्चीस उसका जो है वेतन मिलता है, अब देखिए अगर हमें मूल वेतन निकालना है तो क्या करेंगे, एक सौ पैंसठ जोड़ देंगे, कितने में, ग्यारह हज़ार नौ सौ पच्चीस, ग्यारह हज़ार नौ सौ पच्चीस बटे में क्या करेंगे, सौ में एक सौ पैंसठ जोड़ दीजिए, तो दो सौ पैंसठ गुणे सौ प्रतिशत निकालना है, सौ प्रतिशत निकालना है। पाँच से काटिए, पचम पच्चीस, पाँच तिया पंद्रह, पाँच दूनी दस, यहाँ पर एक बच्चा यहाँ हुआ उन्नीस, पाँच तिया पंद्रह, पाँच तिया पंद्रह, चार बच्चे बयालीस हुए, पाँच अट्ठे चालीस, दो बच्चे पचम पच्चीस। अब क्या करते हैं, तिरपन से भाग कर लीजिए, तेईस पचासी और ये डबल जीरो, ठीक है। अब काटते हैं चार से, चार तिया बारह, चार पंचे बीस और एक इक्कीस, कितना बच्चा छः, यहाँ पर कितना बच्चा दो, पाँच उतार लेते हैं। फिर क्या करते हैं, पाँच से काटते हैं, पाँच से काटेंगे तो पाँच तिया पंद्रह, पचम पच्चीस, एक छब्बीस, यहाँ पर एक जीरो, फिर जीरो, फिर जीरो और फिर जीरो, फिर जीरो, यानी पैंतालीस हजार रुपये जो है, सॉरी चार हजार पाँच सौ रुपये उसका मूल वेतन रहा होगा। यही आपका आंसर है। प्रश्न नंबर तेरह देखिए, अगर किसी संख्या के सत्तर प्रतिशत में सत्तर प्रतिशत में सत्तर जोड़ा जाता है तो उसका परिणाम 150 का सत्तर प्रतिशत होता है, वह संख्या क्या है? देखिए संख्या मान लेते हैं x, क्या मानते हैं x, x का सत्तर प्रतिशत बटे सौ प्लस सत्तर प्लस सत्तर, परिणाम इसका जो है 150 आया, कितना आया 150। इसका भी सत्तर प्रतिशत पूछता है, इसका भी सत्तर प्रतिशत पूछता है। देखिए जीरो से जीरो कैंसिल, यहाँ पर एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, ये जीरो से एक जीरो कैंसिल, पंद्रह सत्ती एक सौ पाँच, पंद्रह सत्ती एक सौ पाँच। अब यहाँ पर क्या हुआ, सात एक्स बटे दस प्लस सत्तर बराबर एक सौ पाँच। सात एक्स बटे दस बराबर ये पक्षांतर होगा उधर, तो एक सौ पाँच माइनस सत्तर, तो सात एक्स बटे दस बराबर कितना बचा यहाँ पर, पैंतीस। कितना बचा, पैंतीस। तो पैंतीस गुणे दस बटे सात एक्स की वैल्यू आ जाएगी सात पच्चे पैंतीस, यानी वह संख्या पचास है। तो ऑप्शन नंबर आपका ए बिल्कुल सही आंसर होगा। देखिए इसमें क्या करते हैं, मान लेते हैं, माना बड़ी संख्या एक्स, बड़ी संख्या एक्स मान लेते हैं। अब कहता है कि इनका अंतर यानी एक्स माइनस बारह का जो अंतर है, एक्स माइनस बारह का अंतर है बड़ी संख्या का बीस प्रतिशत, यानी एक्स का बीस प्रतिशत बटे सौ। जीरो से जीरो कैंसिल, जीरो से जीरो कैंसिल, दो एक कम दो, दो पंचे दस, तो एक्स माइनस बारह एक्स बटे बराबर एक्स बटे पाँच। पक्षांतर कर लेते हैं, x minus x minus x बटे पाँच बराबर, इधर माइनस का जाएगा तो प्लस का हो जाएगा। अब देखिए पाँच एक्स होगा और यहाँ पर जाएगा कितना होगा, पाँच एक्स माइनस एक्स बटे पाँच बराबर बारह, तो एक्स बराबर कितना होगा, बारह गुणे पाँच बटे एक्स में से पाँच एक्स से एक एक्स गया कितना बचा, चार, चार तिया बारह, तो एक्स बराबर तीन पचे पंद्रह, तो वह संख्या पंद्रह रही होगी। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही आंसर होगा। प्रश्न नंबर पंद्रह देखिए, प्रश्न तो बड़ा है लेकिन बनाने में बहुत छोटा है। पढ़िए, ए ने दो सौ चालीस रुपये तथा बी एक सौ साठ रुपये लगाकर एक व्यापार शुरू करते हैं। क्या करते हैं, व्यापार शुरू करते हैं। व्यापार शुरू करते हैं। काम करने के कारण बी को कुल लाभ बीस प्रतिशत पुरस्कार रूप में प्राप्त होता है तथा शेष लाभ को उनकी पूंजी के अनुपात में बांटा जाता है। साल के अंत में दो सौ रुपये के कुल लाभ की राशि ए को कुल कितनी रकम प्राप्त हुई? ए को कुल कितनी रकम प्राप्त हुई? देखिए ए और बी दो व्यक्ति हैं, ए और बी, इन्हीं के अनुपात में, यानी ये 240 लगाता है, ये 160 लगाता है, तो इनका अनुपात में निकालना है, काट लीजिए, आठ तिया चौबीस और आठ दूनी सोलह, जीरो से जीरो कैंसिल, यानी तीन अनुपात दो के अनुपात में ये रकम लगाते हैं। आपको निकालना किसकी है, निकालना आपको है ए की, तो ए की निकालना है, तो भैया एक की निकालना है, जिसमें देखिए शेष जो है दो सौ रुपये मिलता है, जिसमें जो है दो सौ रुपये नहीं मिलता है, बीस प्रतिशत तो प्राप्त कर लेता है, तो दो सौ यानी अस्सी प्रतिशत, बीस प्रतिशत तो निकाल लेता है, तो अस्सी प्रतिशत तो बटे सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, आठ दूनी सोलह, यानी एक सौ साठ रुपये शेष बचे। अब क्या करते हैं, इनका अनुपात निकालना है, तो अनुपात एक सौ साठ गुणे एक सौ साठ गुणे निकालना किसका है, बी का, तो बी, बी का अनुपात कितना इसमें है तीन, ए सॉरी ए का अनुपात कितना है तीन, और बटे तीन दो पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच सॉरी पाँच तिया पंद्रह और पाँच दूनी दस, बत्तीस तिया छियानवे, तो जो ए को रकम मिलेगी वो छियानवे रुपये मिलेगी। यही आप, यही आपका आंसर है। प्रश्न नंबर सोलह देखिए, किसी राशि में दस प्रतिशत घटाव करके और फिर शेष में बीस प्रतिशत घटाव करके तीन सौ साठ बच गए, मूल राशि क्या है। देखिए एक्स का दस प्रतिशत घटाव करके, तो यहाँ पर नब्बे बटे सौ, नब्बे बटे सौ, फिर इसी का अस्सी प्रतिशत, इसी का बीस प्रतिशत है तो अस्सी प्रतिशत फिर घटाव करके, अब क्या कहता है तीन सौ साठ बच गए, तीन सौ साठ बच गए, जीरो से जीरो कैंसिल और एक जीरो से एक जीरो ये कैंसिल, चार दूनी आठ, पच्चीस चक्कू सौ, नौ दूनी अठारह एक्स बटे पच्चीस, अठारह एक्स बटे पच्चीस बराबर तीन सौ साठ, तीन सौ साठ गुणे पच्चीस बटे अठारह, एक्स का मान निकल गया, अठारह दूनी छत्तीस, पच्चीस दूनी पचास और एक जीरो पाँच सौ, यही आपका आंसर होगा। प्रश्न नंबर सत्रह देखिए, छः लीटर चीनी के विलयन में जिसमें चार प्रतिशत चीनी है में से एक लीटर पानी वाष्पित हो जाता है, शेष बचे विलयन में चीनी का प्रतिशत क्या है। देखिए छः प्रतिशत चीनी थी, छः लीटर था, इसमें चार प्रतिशत चीनी थी बटे सौ, छः चौक चौबीस, दो स्थान बाद पॉइंट। अब कहता है एक लीटर पानी तो चला गया, तो पानी कितना बचा, पाँच लीटर। पानी कितना बचा, पाँच लीटर। पूछ रहा है तो पाँच लीटर पानी में कितना प्रतिशत है, तो प्रतिशत के लिए सौ, दो स्थान बाद पॉइंट लगा है हटा लेते हैं, पाँच चक्कू बीस, पाँच चक्कू बीस, चार सही चार बटा पाँच, यानी चार सही चार बटा पाँच प्रतिशत जो है चीनी का प्रतिशत होगा इसमें। प्रश्न नंबर अठारह देखिए, एक परीक्षा में पैंसठ विद्यार्थी बैठे और उसमें साठ प्रतिशत उत्तीर्ण हुए। यदि अनुत्तीर्ण छात्रों में से पाँच को परीक्षा में नहीं बैठने दिया गया होता तो उत्तीर्ण का प्रतिशत क्या था? यानी जो पास छात्र थे, पास में पैंसठ पैंसठ में से साठ प्रतिशत, तो पैंसठ का साठ प्रतिशत आप निकाल लीजिए, जीरो से जीरो कैंसिल, पाँच दूनी दस, पाँच एक कम पाँच, पाँच तिया पंद्रह, दो तिया छः, तेरह तिया उनतालीस छात्र। कितने छात्र? उनतालीस छात्र पास हुए, उनतालीस छात्र पास हुए। अब देखिए उनतालीस छात्र, अब पूछ रहा है कि पैंसठ, भैया पैंसठ में से पाँच जो है अनुत्तीर्ण छात्र को बैठने नहीं दिया, तो छात्रों की संख्या कितनी बची? साठ। तो प्रतिशत पूछ रहा है तो उनतालीस गुणे सौ बटे साठ, उनतालीस गुणे सौ बटे साठ, तीन दूनी छः, तीन जीरो जीरो, तीन एक करना तीन, तीन तिया नौ, बीस पंचे सौ, तेरह पच्चे पैंसठ, बीस पंचे सौ, तेरह पच्चे पैंसठ, तो पैंसठ प्रतिशत जो छात्र थे वो उत्तीर्ण छात्र हुए। यही आंसर है आपका। प्रश्न नंबर नौ देखिए, तीन बटा चार के कितने प्रतिशत का मान सात बटा आठ है? सात बटा आठ है। देखिए इनमें आप कंफ्यूजन हो जाते हैं, कौन ऊपर लिखना है कौन नीचे। जिसके सम्मान में कहे उसको ऊपर बटे तीन बटे चार प्रतिशत के लिए सौ, यानी सात बटे आठ गुणे चार बटे तीन गुणे सौ, चार दूनी आठ, चार दूनी आठ बस सात सौ, ठीक है, सात सौ, तीन दूनी छः, तीन दूनी छः। अब क्या करते हैं, दो दो से काटते हैं, दो तिया छः, दो तिया छः, दो तिया छः, दो पंचे दस, दो जीरो जीरो, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, तीन छाक अठारह, यानी एक सौ सोलह सही दो बटा तीन प्रतिशत। प्रश्न नंबर बीस देखिए, चार बटा पाँच को प्रतिशत में बदलना है, तो चार बटे पाँच गुणे सौ, पाँच दूनी दस, बीस चक्कू अस्सी प्रतिशत, यही आपका आंसर है।
देखिए दोस्तों, हमने ये 20 प्रश्न पढ़ाए आपको हैं जो प्रतिशत के हैं, जो हमने चुनिंदा प्रश्नों में से इनको ढूंढा है। हर प्रश्न का लेबल अलग-अलग था। आपको प्लेलिस्ट में जाइए, प्रतिशत के और भी वीडियो बने हैं। अगर आपको प्रश्न अच्छा लगे और मेहनत अच्छी लगे तो एक बार कमेंट बॉक्स में बताइए कि आप अच्छा पढ़ाते हैं या आपके में कमियां हैं। अंत में आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, शेयर ज़रूर कर दीजिए। अगर नए व्यूवर्स हैं या पुराने व्यूवर्स हैं, दोनों लोगों से रिक्वेस्ट है शेयर करिए। नए व्यूवर्स हों तो सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए, हम पढ़ाते वक्त फालतू की बात नहीं करते हैं, सिर्फ आपका समय नहीं लेते हैं, सिर्फ आपका समय लेते हैं। पढ़ाते वक्त पढ़िए, बाकी आपकी इच्छा। धन्यवाद।